हम भारत में शिक्षा के विषय में पढ़ रहे थे। आज हम पढ़ेंगे भारत की प्रारंभिक शिक्षा की आवश्यकता एवं महत्व के विषय में। प्रारंभिक शिक्षा की आवश्यकता एवं महत्व को निम्नलिखित बिंदुओं से समझा जा सकता है। पहला है सामाजिक न्याय और जनतंत्र के लिए, दूसरा राष्ट्रीय उत्पादन के लिए, तीसरा अधिकार एवं कर्तव्य के लिए, नंबर चार है शिक्षा की नींव, नंबर पाँच व्यक्तित्व निर्माण के लिए, नंबर छः शिक्षा सभी के लिए है। तो ये महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिनसे हम समझ सकते हैं शिक्षा का महत्व। वैदिक कालीन प्रारंभिक शिक्षा, वैदिक कालीन शिक्षा या गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था वेद पर आधारित थी। गुरु के घर या कुल में प्राप्त की जाने वाली शिक्षा है। मतलब जो गुरुकुल और वैदिक कालीन की जो शिक्षा थी यह गुरु के घर या कुल में प्राप्त की जाने वाली शिक्षा थी। ऐसी शिक्षा व्यवस्था का स्रोत वेद है। वैदिक शिक्षा का तात्पर्य अनंतर्योक्ति <clears throat> और शक्ति है, जिससे मानव की शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक शक्तियों का संतुलित विकास हो। कालीन शिक्षा की विशेषता। वैदिक कालीन शिक्षा की विशेषता निम्नलिखित है। वैदिक युग में शिक्षा पूरी तरह से राज्य के नियंत्रण से मुक्त थी। शिक्षा लोगों का निजी कार्य था जिसका प्रबंधन ब्राह्मणों के अधीन था, जिन्हें राजा या धनी वर्ग स्वेच्छा से अनुदान देते थे। शिक्षा सार्वजनिक एवं निःशुल्क थी। शिक्षा का स्वरूप मुख्यतः वैयक्तिक था तथा बालक गुरु के पास शिक्षा ग्रहण करने जाता था। शिक्षा पुस्तकीय न होकर व्यवहारिक थी। बालक समस्त दैनिक क्रियाओं, व्यवसायिक कौशलों को करके सीखता था। मतलब प्राचीन काल में, वैदिक काल में पुस्तकों से नहीं, जो शिक्षार्थी होते थे वे व्यवहार रूप से शिक्षा को प्राप्त करते थे। शिक्षा सावासीय थी। बालक अपने घर से दूर घर के दूर गुरु के घर पर एक नियत अवधि तक रहकर अपनी शिक्षा पूर्ण करता था। वैदिक कालीन शिक्षा व्यवस्था। वैदिक कालीन शिक्षा व्यवस्था सुव्यवस्थित एवं समेकित थी। शिक्षा प्रणाली में प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा का कार्य विभाजन नहीं था। जैसे आज के समय में ऐसा विभाजन नहीं था। पाँच वर्ष की अवस्था में बालक का चूड़ा कर्म संस्कार किया जाता था, जिसे विद्यारंभ संस्कार कहते थे। इसके बाद बच्चे गृह गृह शिक्षा शुरू होती थी। <clears throat> गुरुकुल में प्रवेश के बाद बालक को उपनयन संस्कार के बाद गुरु गायत्री मंत्र का उपदेश देकर शिक्षा शुरू करते थे। अध्ययन काल सामान्यतः बारह वर्ष का होता था। बालक की पाँच वर्ष तक की शिक्षा घर में संपन्न होती थी। उसके बाद वह शिक्षा आश्रम में रहकर प्राप्त करता था। वैदिक कालीन शिक्षा के पाठ्यक्रम अत्यंत व्यापक थे, जिसमें वेद, उपनिषद, पुराण, नीतिशास्त्र, इतिहास, गणित, भाषा, कला, विज्ञान, शिल्प, कृषि, पशुपालन, अर्थशास्त्र एवं सैन्य विज्ञान सम्मिलित थे। वैदिक कालीन शिक्षा की तीन प्रमुख विधियाँ श्रवण, मनन एवं निधि संध्या <clears throat> निधि ध्यासन थी। वैदिककालीन शिक्षा व्यवस्था की कमियाँ निम्नलिखित हैं। शिक्षा प्रणाली में बाल मनोविज्ञान का समावेश नहीं था। ठीक, शिक्षा बाल केंद्रित न होकर एक मार्गी थी। लगभग प्रत्येक विषय प्रत्येक बच्चे के लिए अनिवार्य थे। धार्मिकता, सत्य, ब्रह्म आदि विषयों की प्रधानता थी। शिक्षा का माध्यम संस्कृत था तथा अन्य भाषाओं पर ज़ोर नहीं दिया जाता था। शिक्षा, स्त्री शिक्षा का व्यापक प्रचार प्रसार नहीं था। शिक्षा पद्धति मौखिक थी तथा लेखन अभ्यास पर ज़ोर नहीं दिया जाता था। मौखिक शिक्षा वहाँ दी जाती थी वैदिक काल में, तो ये वैदिककालीन शिक्षा की कमियाँ थी। बोधकालीन प्रारंभिक शिक्षा। बोधकालीन शिक्षा ब्राह्मणीय शिक्षा प्रणाली का ही परिवर्तित रूप था। बोधकालीन शिक्षा की विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। शिक्षा सार्वभौमिक थी, जाति तथा धर्म का कोई बंधन नहीं था। प्रारंभिक शिक्षा पूर्णतया निःशुल्क थी। शिक्षा व्यवस्था का मूल केंद्र संघ होता था, जिसका प्रशासन एवं प्रबंधन योग्य अनुभव व्यक्ति करता था। शिक्षा को राजा का संरक्षण प्राप्त था, लेकिन नियंत्रण नहीं था। माध्यम जनभाषा जनभाषा था। शिक्षा प्रणाली जनतांत्रिक सिद्धांतों पर आधारित थी। शिक्षा में संस्कारों का महत्व था। शिक्षा में शास्त्रीय विवाद होता था। तो ये बोधकालीन शिक्षा के विषय में, प्रारंभिक शिक्षा के विषय में। बोधकालीन शिक्षा व्यवस्था कैसी थी? शिक्षा का प्रारंभ बच्चों की छः या आठ वर्ष की अवस्था से होता था। शिक्षा का मूल केंद्र मठ था। उसमें प्रवेश से पहले बच्चे का प्रव्रज्या संस्कार किया जाता था। छात्रों को छह माह तक सिद्धि सिद्धिरस्तु नामक बाल पोथी पढ़नी पड़ती थी, जिनमें वर्णमाला के उनचास अक्षर होते थे। इसको समाप्त करने के बाद बालक को पाँच विद्याओं, शब्द विद्या, शिल्प स्थान विद्या, चिकित्सा विद्या, हेतु विद्या तथा आध्यात्मिक विद्या का ज्ञान प्राप्त करता था। प्राथमिक शिक्षा बारह वर्ष तक चलती थी। इसके बाद बीस वर्ष में उपसंपदा संस्कार होता था। बौद्धकालीन शिक्षा में स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहन मिला। मठ में महिलाओं को भिक्षुणी के रूप में रहना पड़ता था। तो ये बौद्धकालीन शिक्षा के विषय में है। इसके बाद हम पढ़ेंगे मध्यकालीन प्रारंभिक शिक्षा के विषय में।